दिल से दिया वचन।
आज मैं कितना खुश हूँ कि तुम्हें सब कुछ याद आ गया है और मुझे पूरा यकीन है कि अब तुम इस बात को कभी नहीं भूलोगी कि हम दोनों एक दूसरे के कितने करीब थे उस दिन। मेरे छूने का एहसास तुम अपने जिस्म से कभी नहीं मिटा पाओगी Nandini, कभी नहीं। सोनाक्षी, फोन वापस दो, फोन वापस दो मेरा।
नहीं, मैं भी तो देखूं तुम क्या कर रहे थे। अगं बाई, कितनी छान दिसते का, बहुत सुंदर लग रही है Nandini. मेरी भी एक फोटो लो ना, अच्छी वाली लो ना। नहीं, मटकी
रख दो।
जल्दी से। पनिया भरन को जाना। दिखाओ दिखाओ दिखाओ।
नमस्ते काकू साहब।
जीते रहो।
नंदू, कैसी है तू? और प्रेम, तुम कैसे हो?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं सुमति जी?
मैं ठीक हूँ। अरे तुम दोनों बैठो ना, ऐसे ही खड़े रहना है क्या? मैं चाय बना कर लाती हूँ।
भाऊ साहब कहाँ है?
दो दिन के लिए मुंबई गया है।
Nandini, तुम्हारा प्लान तो फेल हो गया। दरअसल सुमति, बात क्या है कि हमने डिसाइड किया था कि यहाँ आके Nandini उनको डांटेगी और उनसे पूछेगी कि वो प्राप्ति की एंगेजमेंट में क्यों नहीं आई, लेकिन अब तो तुम्हारा पूरा प्रोग्राम।
अब और अक्का? अरे वही नहीं, छत पे वो आती ही होंगी। तुम दोनों खड़े क्यों हो, बैठो ना, मैं तुम लोग के लिए चाय बनाकर आती हूँ। मैं भी चलती।
हाँ हाँ, आओ बैठो।
जी।
अच्छा प्रेम, एक बात बता, तुम्हें मेरी सुमति कैसी लगती है?
हम्म जी मैं मैं समझा नहीं।
मैं तुम्हारे लिए नहीं पूछ रही हूँ, क्योंकि तुमने तो उसे पहले ही नापसंद कर दिया। मैं मयंक की बात कर रही थी। नहीं नहीं, मेरा मतलब है अगर प्राप्ति से पहले मयंक ने सुमति को पसंद किया होता तो कैसी लगती जोड़ी मयंक और सुमति की?
नंदू, तू चाय के साथ गरम गरम समोसे लेगी, वो तेरी फेवरेट वाले? हाँ ना, तो एक काम करते हैं, तू यहाँ रुक, मैं और प्रेम लेके आते, ठीक है? प्रेम चलो चलो, हम समोसे लेके आते। अरे नंदू, तू अगर चाहे तो ऊपर जाके वहीनी से मिल सकती है, वो छत पे ही है। हम यू गए और यू आए समोसे लेकर, ठीक है? चले।
हाँ।
कितनी अच्छी लगती मयंक और सुमति की जोड़ी। मयंक क्यों, कितनी अच्छी लग रही है प्रेम और सुमति की जोड़ी। काश, कब तक इस काश के सहारे जीऊंगी मैं। विठ्ठला पांडुरंगा, तू सांग रे।
अक्का। Nandini,
Nandini तू कब आई? चल बैठ, चल मेरे साथ बैठ जा।
छोड़ो मुझे, मैं बहुत सबको सब कुछ बता दूंगी।
भाऊ सबको सब कुछ पता है।
इसलिए तो वो मुझसे इतनी नफरत करते हैं। और अगर फिर भी तुम्हें उन्हें एक बार और बताना है तो बेशक बता दो, बता दो। और सिर्फ उनको ही नहीं, बाकी सबको बता दो।
देख Nandini, तू अगर मुझे कुछ बताएगी नहीं तो तेरा मन कैसे शांत होगा?
भाऊ साहब कब आएंगे?
दो दिन बाद किसी काम से मुंबई गए हैं वो। तुझे इस हाल में छोड़ के जाने का उनका बिल्कुल मन नहीं था। उन्हें बहुत चिंता हो रही थी तेरी।
अरे एक तो मैंने तुम्हें आई से बचाया, ऊपर से तुम मुझ पर इल्जाम डाल रहे हो कि मैंने तुम्हें तुम्हारी बीबी से अलग किया। तुम्हें तो मुझे thanks बोलना चाहिए।
Thank you Sumati.
अरे तुमने thanks बोल भी दिया।
नहीं सीरियसली सुमति, uh, अगर मेरी तुमसे मुलाकात नहीं होती तो मेरी जिंदगी में Nandini नहीं आती, और अगर Nandini मेरी जिंदगी में नहीं आती तो मेरी जिंदगी इतनी खुशहाल कभी नहीं हो पाती।
प्रेम, वो एक्चुअली मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी।
कहो।
कई दिनों से देख रही हूँ नंदू खुश नहीं है, ना ही किसी से बात करती है और ना ही खुल के हंसती है। तुम तो जानते ही हो कि उसकी ज़िंदगी कभी इतनी आसान नहीं रही। उसे माँ बाप का प्यार कभी नहीं मिला। वही ही उसके लिए माँ जैसी रही है और गोविंद दादा ही उसके लिए पिता जैसे। मैं उसे बहुत अच्छे से जानती हूँ। अगर उसे कोई तकलीफ है भी ना तो वो कभी नहीं बताएगी, इसलिए मुझे उसकी बहुत फिक्र रहती है। तुम प्लीज़ ख्याल रखना उसका। कुछ है जो जो उसे बहुत परेशान कर रहा है।
मैं जानती हूँ Nandini, ये वक्त तेरे लिए बहुत मुश्किल है, पर मुझे डर सिर्फ इस बात का है कि तू ना किसी को अपना दिल खोल के दिखा सकती है ना बता सकती है। अंदर ही अंदर घुट रही है और हम हम कुछ नहीं कर पा रहे। पर Nandini, विश्वास ठेव, हमने जो भी किया तेरी भलाई के लिए किया। हमने सपने में भी नहीं सोचा था Nandini कि वो सच एक दिन इस तरह तेरी जिंदगी में पहाड़ बन के टूटेगा। Nandini, मेरी तरफ देख। मैं समझती हूँ जो तेरे साथ हुआ है वो कोई भी औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती। तेरा दर्द, तेरी चीख मैं सुन सकती हूँ, पर तेरे सामने अब पूरी जिंदगी पड़ी है Nandini. गुजरे हुए वक्त ने अगर आग उगली है तो तू आने वाले वक्त को उसमें जलाए, ये ठीक नहीं होगा Nandini. जो बीत गया वो बदला तो नहीं जा सकता, लेकिन तेरा आज, तेरा आज तो तेरे हाथ में है।
कुछ नहीं है मेरे हाथ में अक्का, टुकड़े टुकड़े होके बिखर गई हूँ मैं।
गर्म लावे की तरह वो वक्त मेरी जिंदगी में आया और सब खाक करके चला गया। मेरे सपने, मेरा आत्मसम्मान सब जलकर खाक हो गए। एक एक लम्हा चीखता हुआ मेरी आंखों के सामने आता है। वो डर, वो दर्द और वो चेहरा, चाहकर भी मैं उस चेहरे को अपनी आंखों के सामने से नहीं हटा सकती अक्का, नहीं हटा सकती।
Nandini, मतलब तुझे सब कुछ याद आ गया? बता कौन है वो? Nandini बता ना कौन है वो? Nandini तुला माझी शपथ, सांग मला कौन होता तो? तुझे आज मुझे बताना ही होगा, नहीं तो मैं मैं अपनी जान दे दूंगी।
नहीं अक्का, सब खत्म हो जाएगा।
Nandini तुझे अपने रिश्ते की कसम, बता मुझे कौन है वो? Nandini बता दे कौन है वो? Nandini बोलना, कौन आहे तो? कृष्णा,
Nandini, Nandini,
जी दादी जी।
तू Nandini है? Nandini चाय पिला मुझे।
दादी जी, Nandini मायके गई है।
अरे अभी अभी तो मैके से आई है, तू क्या खड़ी है? जा चाय पिला मुझे। कमाल है इस लड़की का भी, हर दो दिन में भागती रहती है। प्रेम ने ना इसे सर पे चढ़ा के रखा हुआ है। हाँ, वहीं जाके रहना है ना तो हमेशा ही जाए ना, आए नहीं यहाँ पे। फोन करके पूछती हूँ क्या चल रहा है वहां पे।
हेलो।
मैं सुहासिनी बोल रही हूँ।
Hello hello.
Nandini आई है वहां पे?
हम्म, आई हुई है। जब से वो यहाँ आई है ना, उसके चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई है।
कहाँ है वो?
छत पर है, अपनी बहन के साथ खिचड़ी पका रही है।
तो आप नीचे क्या कर रही हैं?
हाँ
आप भी छत पे जाइए और जरा देखिए दोनों बहनों में क्या खिचड़ी पक रही है। और जरा से भी बात समझ में आए ना आपके, मुझे फौरन फोन कर दीजिए।
हाँ हाँ, ऐसे ही करती हूँ, रखती हूँ मैं।
देखती हूँ क्या कर सकती हूँ मैं।
Nandini तू जानती भी है तू क्या कह रही है? कृष्णा, ये ये कैसे हो सकता है?
हाँ हाँ, वही था जिसने मुझसे मेरी जिंदगी छीन ली। वो फोन कॉल, वो बच्चा, वो चिट्ठी, वो सब उसने किया था, सब।
उस दिन जब मैं कलश लेने उस कमरे में गई थी।
तो वो भी मेरे पीछे आया। मुझे जाने दो।
तुम सिर्फ मेरी हो Nandini, सिर्फ मेरी। कि मेरे अलावा आज तक तुम्हारे इतने करीब कोई नहीं।
आपका वो कृष्णा ही था जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी।
क्या बोल रही थी तू? कृष्णा ने बर्बाद कर दिया तुझे?
आई Nandini वो बस।
बस, बहुत झूठ बोल लिया तुम दोनों बहनों ने। मेरे ही घर में मेरे ही बेटे के खिलाफ षड्यंत्र रच रही हो तुम दोनों बहनें।
तुझ पे तो मेरा पहले से ही शक था। चुपचाप पता नहीं कैसी खिचड़ी पका रही है तू अपनी बहन के साथ। बस अब और नहीं, ये सब कुछ हो रहा है ना वो इस लड़की की वजह से हुआ है। अरे शादी करके चली गई तो मैंने सोचा अब थोड़ी शांति मिलेगी, लेकिन नहीं, तेरी करतूत कम नहीं हुई है। इसे तो अब
आई बस, बिना बात जाने Nandini पर चिल्लाना बंद कीजिए आप।
मुझसे जबान लड़ाएगी तू?
मैं आपसे जबान नहीं लड़ा रही हूँ, मैं आपको सिर्फ बताने की कोशिश कर रही हूँ कि बात क्या है। आइए, आपको याद होगा एक बार मैं और यश के पापा Nandini को लेकर एक साल के लिए घर से बाहर गए थे। उस वक्त Nandini को घर से लेकर जाने की वजह कुछ और थी।
क्या वजह थी?
Nandini एक बच्चे की माँ बनने वाली थी और उसमें Nandini की कोई गलती नहीं थी। उसके साथ हादसा हुआ था, किसी ने जबरदस्ती की थी। <laughs> किसी ने इसकी इज्जत के साथ। हम लोगों को ये तक पता नहीं है कि कि इतनी घिनौनी हरकत किसने की है।
बकवास बंद कर। Nandini माँ बनने वाली थी और तू मुझसे कह रही है कि उसे पता नहीं था कि उस बच्चे का बाप कौन था। चल निकल जा मेरे घर से बाहर। इतनी गिरी हुई और अपवित्र लड़की के लिए मेरे घर में कोई जगह नहीं है।
आई
अरे इसकी इज्जत लूटेगा कोई? हूर परी है ये, इसी ने उकसाया होगा। चल निकल जा मेरे घर से बाहर, मैं तेरी सूरत भी नहीं देखना चाहती, निकल।
आई
अपवित्र मैं नहीं, अपवित्र आपका बेटा कृष्णा है। अपवित्र आपका बेटा कृष्णा है। गिरा हुआ वो है आई, जो मेरी जिंदगी के साथ ऐसे खेल गया जैसे कि मैं कोई खिलौना हूँ। गिरा हुआ वो है आई, जिसने मेरी कमजोरी का फायदा उठाया और अब अब वो मेरी चुप्पी को कमजोरी समझ रहा है। पर मैं अब कमजोर नहीं हूँ, अकेली नहीं हूँ मैं। मेरे पास मेरी बहन है, मेरे प्रेम है मेरे साथ। अगर मैं चाहती ना आई तो मैं आपके बेटे का एक घिनौना चेहरा कब का सबके सामने ले आती, लेकिन नहीं, मैंने ऐसा नहीं किया। जानती है क्यों? आपके परिवार की इज्जत के लिए, मेरे परिवार की इज्जत के लिए। और अगर ये बात बाहर निकलने से पूरा समाज अगर मुझे अपवित्र समझता है तो मुझे कोई फिक्र नहीं है इस समाज की। अगर अपवित्र कोई है तो वो आपका बेटा कृष्णा आई, मैं नहीं। अगर अपने स्वार्थ के लिए किसी ने अपनी इज्जत दांव पे लगाई है तो वो आपके बेटे ने, मैंने नहीं। लेकिन अब अब मैं कृष्णा को उसकी किए की सजा दिला कर रहूंगी।
दिल से दिया वचन।